Hello friends, I am back with another video. बात करेंगे इसमें Process of preparing canvas के बारे में। और फ्रेंड्स, अगर आप मेरे चैनल पर नए आए हों तो पहले तो सब्सक्राइब कर लें, because मैं अक्सर आपके लिए इंफॉर्मेटिव वीडियोस लाती रहती हूँ। तो ये जो हमारा टॉपिक है Process of preparing canvas का, ये दो मार्क्स के क्वेश्चंस में भी आ सकता है और 16 मार्क्स के क्वेश्चन में भी कंबाइन होके आ सकता है। तो चलिए फटाफट से इसे देख लेते हैं। सबसे पहले तो है कि canvas का मीनिंग क्या है। canvas क्या है? एक्सट्रीमली ड्यूरेबल एक प्लेन वोवन फैब्रिक है, जो क्या है टेंट्स बनाने में यूज होता है, बैकपैक बनाने में यूज होता है, शेल्टर्स में यूज होता है और आर्टिस्ट अब क्या है इसे पेंटिंग के लिए भी यूज करते हैं। तो पहली चीज जो हमें लिखनी होगी मीनिंग होगा, फिर उसके बाद ये कहाँ से डिराइव हुआ है। ये डिराइव हुआ है एंग्लो फ्रेंच वर्ड कैनेवाज, जिसे ओल्ड फ्रेंच लैंग्वेज में कैनेवास भी बोलते थे, जो कि ओरिजिनली ग्रीक वर्ड कैनेविस से आया है, जिसका मतलब होता है मेड ऑफ हेम्प। अब हेम्प क्या है? हेम्प एक प्लांट है जिसकी रस्सियां बनती हैं और कुछ दवाइयों में भी इस्तेमाल होता है और इसकी मदद से canvas भी बनता है। तो सबसे पहले क्या है, ओरिजिनल, ओरिजिनली वर्ड क्या था, कैनेविस, फिर एंग्लो फ्रेंच और ओल्ड फ्रेंच में इसे बोला गया कैनेवाज और कैनेवास, और अब हम इसे बोलते हैं canvas. अब हम बात करें फिजिकल कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ canvas की, तो जो मॉडर्न canvas है वो कॉटन और लाइनिन का बना होता है, और जो हिस्टोरिकली पहले कैसे बनता था, हेम्प से बनता था, जो मैंने अभी आपको प्लांट के बारे में बताया। तो बेसिकली canvas क्या है, दो तरीके के हैं, प्लेन canvas और डक्ड canvas. प्लेन canvas क्या होता है, जो नॉर्मली हो, और डक्ड canvas क्या होता है, जो टाइटली वोवन हो। जैसे आपने देखा होगा कि कुछ कपड़े क्या होते हैं, उनमें से रेशाएं बड़ी आसानी से निकल जाते हैं और कुछ में से नहीं निकलते, तो वो क्या होता है, डक्ड होते हैं। तो इसी प्रकार से है प्लेन और डक्ड। डक्ड मतलब जो टाइटली वोवन हो, प्लेन मतलब सिंपल। फिर अगर हम फर्दर देखें तो हमारे पास टाइप्स ऑफ canvas में है डाइड canvas, जो मतलब डाई करके बनाया गया हो, fire proof canvas, printed canvas, stripe canvas, water resistant canvas, water proof canvas भी बोलते हैं जिसे, वैक्स्ड canvas. अब जैसे इनके नाम हैं उसी तरीके से इनकी प्रॉपर्टीज भी हैं। अब हम बात करेंगे प्रिपरेशन ऑफ canvas की। तो आर्टिस्ट के लिए पेंटिंग बनाने से पहले बहुत ज़रूरी है कि वो अपने canvas को प्रिपेयर करे, एक अच्छी टेक्निक लगाए कि किस तरीके से canvas को सील करना है, कैसे उसे प्राइम करना है, ताकि वो जो भी वो Art पीस बनाए वो एक मास्टरपीस बन के निकले, एक अच्छी Art उस पर बने जो कि वो चाहता है, जो कि उसके इमेजिनेशन है। तो ये वेरी करता है person to person, artist to artist कि वो किस तरह की Art बनाना चाहता है, उसी हिसाब से क्या है वो canvas चूज करेंगे, उसी हिसाब से स्टेप्स फॉलो होंगे। तो जनरली पहला स्टेप होता है एक्वायर द नेसेसरी मटेरियल। अब जितना भी मटेरियल चाहिए हमें canvas बनाने के लिए, measuring tape, blade, scissor, frame, colours, clips जो या पेंट कलर्स, जो चीज़ें भी चाहिए वो हम सारी क्या कर लेंगे, इकट्ठी कर लेंगे, एक्वायर कर लेंगे।
फिर सेकंड स्टेप आता है stretch and secure the canvas. अब उसे क्या करना है, हम स्ट्रेच करेंगे। Neat stretch bar frame and staple gum. आपने अक्सर देखा होगा कि एक लकड़ी लगा दी जाती है ताकि वो जो कपड़ा है वो इधर उधर ना जाए। तो उसको क्या करना है, हमें स्ट्रेच करना है पहले तो पूरी तरह से कपड़े को फैला के, ताकि जब पेंटिंग बनाए तो वो ढीला ना रह जाए वो कपड़ा। फिर उसके बाद क्या है, उसको साइड से क्या कर लेना है, पूरी तरीके से रैप अप कर लेना है, फ्रेम कर देना है अच्छे से ताकि वो कपड़ा इधर उधर हिले नहीं। फिर चेक करना है कि हमें कितना canvas चाहिए और उस पर क्या कर देना है, उसको चीज़ को स्टेपल कर देना है ताकि वो कपड़ा इधर उधर जाए नहीं। और ऐसा भी नहीं है कि लाइटली करना है, ऐसा भी नहीं है कि बहुत टाइट कर देना है, तो एक प्रॉपर तरीके से होना चाहिए ताकि हमारी पेंटिंग उस पर क्या है आसानी से बन सके। फिर उसके बाद आता है अप्लाई साइजिंग और स्पेशल ग्लू। अब जब हमने एक्स्ट्रा किनारियां जो हैं वो कट कर दी हैं तो उसके बाद हम क्या करेंगे, उसको सील कर देंगे ताकि वो कपड़ा इधर उधर हिले नहीं, वो सेट रहे। फिर आता है हमारे पास प्रिपेयर canvas विद गेसो और एक्रिलिक पेंट। अब ये क्या है, एक बहुत ही इंपॉर्टेंट स्टेप है। यहाँ पे क्या है, प्राइमिंग करते हैं। अब पहले क्या आपने क्या किया कि जो ज़रूरी सामान था वो ले लिया, फिर उसके बाद क्या है उस कपड़े को क्या सेट कर लिया ना उस फ्रेम में ताकि उस पर पेंटिंग बनाई जा सके। अब क्या है, सरफेस तैयार करनी है। सरफेस के लिए क्या करेंगे, प्राइमिंग करेंगे उसकी गेसो प्राइमर से, ताकि जो हम कलर यूज़ करें उस पर वो अच्छे से यूज़ हो, उभर के आए। प्राइमर की वजह से क्या होगा कि पेंट जो है अच्छी तरह से उस canvas पे लग पाएगा, अच्छी तरह से निखर के आएगा। अब ये क्या होता है कि जब हम पहले क्या करते हैं, एक साइड में प्राइमर लगाते हैं, फिर परपेंडिकुलर स्ट्रोक्स लगाते हैं। जैसे कि पहले मान लीजिए कि आपने हॉरिजॉन्टली प्राइमर यूज़ किया, फिर उसके बाद क्या करेंगे वर्टिकल, ताकि एक इवन लेयर आए, इवननेस आए उस प्राइमर में। फिर जब हम प्राइमिंग करते हैं, ये एक आर्टिस्ट पे डिपेंड है वो कितनी लेयर्स लगाना चाहते हैं, वो उनकी प्रेफरेंस है, उसके हिसाब से, जिस हिसाब की उन्हें पेंटिंग चाहिए या वो कितना उभरा हुआ सरफेस चाहते हैं, उस हिसाब से वो प्राइमिंग के कोट्स लगाएंगे। फिर आता है फाइनल टचेस। अब क्या है, प्राइमिंग तो कर दी, अब मतलब तैयार तो हो गया है वो बनाने के लिए, लेकिन हमारा क्या है, जो भी हमने पेंटिंग सोची होती है उसके लिए हमने कुछ बैकग्राउंड भी सोचा होता है ना कि हम थोड़ा नीला देंगे या फिर अगर ग्रीनरी दिखाना चाहते हैं तो ग्रीन ग्रीन करेंगे, तो उस हिसाब से क्या है बैकग्राउंड बनाएंगे एक अच्छा सा, जिसके लिए हम क्या है टोन्ड गेसो प्राइमर भी यूज़ कर सकते हैं जिसमें कलर हो। अगर वो हमारे पास नहीं है तो जो हमारा नॉर्मल गेसो है उसमें हम एक्रिलिक ऑयल पेंट्स डाल सकते हैं, वो मिक्स करके भी हम उसे यूज़ कर सकते हैं। फिर जब हमारी ये सारी लेयर सूख जाएंगी तो आर्टिस्ट क्या है अपने मन चाही पेंटिंग या वो जो भी उसके थॉट्स हैं उसको एक्सप्रेस कर सकता है पेंटिंग के थ्रू, अपनी पेंटिंग बना के उस canvas पे। I hope आपको ये टॉपिक क्लियर हो गया हो। अगर इन्फॉर्मेटिव लगी हो तो अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर ज़रूर करें। Thank you, take care and stay connected for more videos.